पंजाब स्टार दे उते सिंप्ली ग्रेट्स वेख रहे आप सब दर्शकानू मेजर सिंग नागरावलों प्यार परी सत्षी अकाद। अज दे प्रोग्राम चसे एक खास शक्षित दी बात पौंच जा रहे हां। खास हो इस करके विहन की तोहादे तक जे कर आसी आज वीडियो राहें या इंटरनेट दे रहें या एक ऐलो की इस जड़े आदूनेक जड़े तकनीक है इस दे राहें जे कर पौंच रहे हां। ते उस तकनीक नों विक्षत करन या उस तकनीक दा जरिया बनन देविच इस आज़ दे सेंप्ली ग्रेट्स हस्ति दा एहम योगधान है जी हां, फाइबर आफ्टीक दे पितामा, फाइबर आप्टीक दे फादर कहे जानवाले, फादर आफ फाइबर आफ्टिक, डॉक्टर नरेंदर सिंह कापानी दा जनम जिते कत्ति अक्टूबर 1926 पंजाब दे मोगा शहर विखी होया, उथे उना दी जड़ी पड़ाई है, उनाने वक वक इंसिचुशन तों पड़ाई करन तो परंत अखीर देविच अमरीकाच जा डेरे लगाए। और फाइबर आप्टिक्स देविच उना दी जडी कार्ड है या फाइबर आप्टिक नू जडी उस दी इन्वेंशन है वो डाक्टर कमपानी दे हिस्से ओंदी है। सेंचुरी दा खिताब प्रापत होया। सिख फाउंडेशन दा नी रखन दे नाल नाल उस दे रहीं इस वर्ल्ड नू जिसनु अपाँ फर्स्ट वर्ल्ड कहने या फर्स्ट वर्ल्ड देवें सिखी आर्ट्स नू प्रमोट कीता। उनाने सिखी कला दे नाल नाल सिख कला कारान नू वी बंदा जड़ा उना दा सनमान है। अपने एग्जीबीशन रहीं अते वक वक कला दू समर्पत दिडियें स्ट्शिता सान उना दा मान सनमान करके उनानू बंदा मान दिलवाया। डॉक्टर नरेंदर सिंग कमपानी जना देवलनों पाए होए पूर ने सदा याद रखे जानगे इस फानी संसार नू तिन दिसंबर दो हजार वी नू अलविदा आके। जी हाँ 94 साल दी उमर देविच उना दा एहे विछोडा जित्थे सिख जगत देले एक असहे विछोडा है उत्थे दुनिया पार देविच जिड़ा साइंस दा खेतर है उना देले वी एक बहुत वड़ा काटा है। आज जैसी डॉक्टर नरेंदर का पानी नू उना दे कुझ साथियां या उना दे बहुत नजदीक रहे यड़े लोग हान उना दे रहें याद कर दे हां। आओ सुन दे हां उना दे बाबत उना नू शर्दा अंजली वज्जों उना दे कुझ चौन वालें दे विचार। मैं सिख आर्टिस्ट अन्यमोमी बी एरिया केलिफोर्निया तो तो देना सांज कर रहें हैं। फादर ऑफ फाइबर आप्टिक्स, डक्तर नरेंदर कापानी जीनु। उना दी कंट्रिबूशन, उना दी आर्ट कलेक्शन, उना दी आर्ट शोर। उन्दे बारे मैं तवनु थोड़ा जया अज जिकर करांगी। कापानी जी ने शुरूआत की ती, Artists of Sikh Kingdom. उना दी सब्छापली वर्डी एग्जिशन, 1992 देविछ, Asian Art Museum of San Frascosco विछ वच हूई। यह exhibition नहीं successful होई कि लंडन गई, न्यॉयोर्क गई, वाशिंग्टन, D.C. ते ट्राउंट होगई उरे exhibition में भी देखी, सेंफससकुच, ते 2003 देविच ड़क्टर कपानी जी ने बहुत वर्डी contribution Asian Art Museum ने कीती, उन देनाल उनादा सारा जड़ी collection है की है, वो तुसी पर्मनेंटली जुद भी चाओ देख सकते हो, ते लास्त यर एक होगई एक ओर exhibition, expression of divinity, जड़ी की August 31st and November 3rd, the Triton Museum of Santa Clara देविच सिगी, इन दच मेरा आट भी display सी, Dr. Kapani ji, तुमैं बहुत कुछ सिख्या, उना दी distinct laugh, उना दी sense of humor, we learned a lot from him, we'll definitely miss him, उना दा, जड़ी साड़ी, एड़ी गिफ्ट हागा, उनों सी continue रखिये, अपने next generation नो, जड़ी ना दी कलेक्शन हैगी, जरू दखाई अपने बच्चेनों, यरसम नो जारी रखिये, ये दीवा भुजना देए, so we'll definitely miss him, thank you so much, Satrikal, Satrikal ji, मेरा ना रनी सिंग है, I am a poet, author, columnist and a spiritual life coach and today I am very grateful to Major Nagra, के ओना ने मैननो एक मौका दितता है के Dr. Kapani ji दे बारे विच कुछ लवस मैं भी कह सका, Dr. Kapani as we all know was one of the great Sikhs and not only was he a great Sikh but a great human being and onna ne jo kuchh virse ve chadya hai ga suddenly, oh ek bohat hi revolutionary chiz hai. I have been for my work traveling all over the world and is doran मैनो मौका मेले आसी होना नाल मौला कात करन्दा Sikh Art Festival विच बहुत सारे Sikh festivals दे विच मैं इस्सा लिपता है but onna di contribution बहुत ही जबरदस सी क्योंके onna nek Sikh foundation शुरू किती सी जिस दोरान बहुत सारे Sikh festivals करवाय गई ने and I will first say a little bit about his life and then onna di baare vich jo kuchh मैननो मालू मैं थोड़ा बहुत मैं कहन दी कोशिश करांगी Dr. Kapanida Janav Mokyevich hoya si, te ek chota ja shahar hai ga, jaab vich ते उस तो बाद graduation उना ने किती आगराज but high school दी पड़ाई उना ने देरा दून विच किती ते देरा दून क्योंके मेरा अपना शैर है मैं उत्ती पैदा होई उत्ती वालम गर्ल्स schooling किती ते मैंनो ओदेन आल बहुत जादा लगाव है ते जेडा भी गंदा होते मैंनो इंज लगदा है कि जो भी देरा दून दी तर्ती विच हमालयाज दी फोटहिल्स ते हैगा ते ओदे विच एक special जनून आ जानदा है शायद डॉक्टर कपानी विच भी एही थोड़ा बहुत आंच एहमालयाज दा आयाई होगा थोड़ा बहुत नी बहुत जादा ते ओना ने जो कुछ सा डेली किता उस्तो बाद अफकॉस बफोर आई क्यारे आं दात ओ गए लंडन इंपिरियल कॉलेज लंडन विच उना ने अपनी अडवांस स्टाइज कीतियां ते ओथे उना नो एक स्कॉलर्शिप भी मिली सेगी फॉर्दर रीसर्च लाई पर उना ने डिसाइड कर लिता के उना ने यूएस से जाना है ते उस्तो बाद उथे ही रहे त जिते उना ने बहुत जबदस काम कीते ते गुड़े साइंटिस्स दे कम्यूनिटी दे एक किसम दे राजा बंगे ते उना ने जो कुछ सानू दिता अपने काम दे दौर्च उता बिलकुल ही मतलब हो दा कोई वेरवाई नी किता जा सागता ते उना ने शायद ही वस देना हैं वसाट नेओ अर एंपने किसे गर्व और ते ते यहाईं वाल्ड़ आवीज घूड़े ने किसे अगलगोदिस्पूनिदॉद वसक्ता लिज़ाई वसक्ता आपको हैं परूआ प्रूब यह जायद उना इसक्ता बीया प्लाव प्या झार्श जाएर ने उना टित because of various reasons which we cannot really pinpoint but I would like to say that he was honestly one of the most deserving physicists now talking of all his other qualities not only was he a scientist but he was a great philanthropist who worked a lot for the community he created something called the sick foundation which was actually created to bring together the sick community and put in the values so that we could form a great relationship with the western world with the u.s. especially and one of where I met him was at one of the sick foundation festivals and of course left a very very deep impact on me at that point and I would like to say that of course the impact on me was whatever but do impact on any dunya later there or they now I would like to mention Mr. Ambikara who invited him who actually started something called the spirit born foundation then at the behest of Dr. Kapani he decided to have this festival at the Royal Ontario Museum of this art of the sick kingdoms now this was also a coffee table created and the festival they had was absolutely fabulous which brought the people in touch with the Sikh art and the Sikh culture and gave a lot to the community around now what he said was that it is the Sikh spirit that continues to live not only through him and in the people around which created a left and left a great impact on the world at large and I would like to particularly mention that Mr. Ambikara has carried forth a lot of his values and a lot that he has left us with in terms of promoting art and culture of the Sikhs and giving it out to the world I would also like to say not as the last bit that taking his work into consideration we must remember that he was a great Sikh and not forget that his contribution will be affecting generations to come and the world and with that I would like to pay great homage to Dr. Kapani and be grateful that God blessed us with a supreme soul like this who came into the world to create and recreate human history Dr. Narendra Singh Kapani Dr. Narendra Singh company Dr. Narendra Singh company टेकनिकल एरिया जड़ा उना दा साइंस वड़ा खेतर है उस देविच उना देजिए प्राप्तिया हन उना नू जेकर गिनिये ता उ बहुत वड़िया हन सौतों वदे रे उना देकोल पेटेंट रेजिस्टर हन जड़े की उना ने काड़ा या एक एलो की दुनिया नू नाल दी नाल उना दाविया शिरिमती सुरस्तिंदर कौर जड़े नाल होया अते उहो अमरीका देविच जथे रोचेस्टर यूनिवरस्टी देविच आके उनाने काम अरंबिया उस तो बाद नाल नाल उनाने इलिनॉई इंसिच्टूट आफ टेकनोलोजी शिकागो विख विख कोज समा जड़ा है ओहो कारज कीता उनिसो काहट देविच उना वलों फाइबर आप्टेक देनाल संबंदत आप्टेक टेकनोलोजी इंक नादी कंपनी स्थापत कीती गई जड़े की उनसो स्तार देविच जन तक कर देती गई आते इसे तरह उना दा जड़ा काम सी ओहो दुनिया पार देविच जिते इसलाहा गया ओथे उना दी फाइबर आप्टिक दी वर्तों वड़े पदर दे इंडस्ट्रियल लेवल दे दुनिया पार देविच होई अते ज़स्दे जरीए आज जसीं इंटरनेट देना माद्यम राहीं भी जुड़ दे हां डॉक्टर कंपानी वलो जिते अपने कारज काल दे दुरान सिक आर्ट्स नू दुनिया पार देविच परफुलत करन दे लेए मूजियम देविच पे जगया ओथे उस देविच जिकर जोग है विक्टोरिया आते अलबर्ट मूजियम लंडन आते स्मिसोनियन मूजियम वड़ी जड़ी लेगसी छट गये ने उते उना दे वलों पाए होए जड़े पूर्णे ने उना नू रहें दी दुनिया तक जिते सिक जगत याद रखेगा उते दुनिया पार देविच ओहो फाइबर आप्टिक दे पितामा दे तौर दे उते हमेशा याद रेंड़ गे दे दिलां दे विच तड़क दे रेंगे डाक्टर नरंदर कपानी नू आज असीं सिंप्ली ग्रेट्स दे माद्यम राहीं एक निग्गी शर्दाजली पेट कर दे हां तानवार